हेलो फ्रेंड्स, तो जैसे कि कमेंट में बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे कि hostel का एडमिशन कैसे होता है, hostel में कितने ब्लॉक हैं, hostel का mess क्या है, hostel में एडमिशन लेने के लिए प्रक्रिया क्या होती है। आज मैं इन सभी चीज़ों के बारे में details में आप सबों को बताने जा रहा हूँ। जैसे कि हमारे कॉलेज के अंदर hostel तो हैं, लेकिन वो केवल बॉयज़ के लिए हैं, यहाँ गर्ल्स के लिए कोई hostel नहीं है। हमारे कॉलेज में टोटल तीन ब्लॉक हैं hostel के, जिनका नाम ए, बी और सी है। ये तीनों ब्लॉक है जिनमें तीनों में बच्चे रहते हैं। जैसे यहाँ एडमिशन लेने के लिए आपको सबसे पहले ए ब्लॉक के फादर के पास जाना होगा और वहाँ पे फादर आपको रजिस्टर में नाम लिखेंगे। उसके बाद वे आपको एक एडमिशन का फॉर्म देंगे, जिस फॉर्म का कॉस्ट पाँच सौ रुपया होगा। तो आप लोगों को पाँच सौ रुपया पे करके उस फॉर्म को ले लेना है। फॉर्म को लेने के बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, जैसे कि उनके साथ आपको दो हाफ फ़ोटो रखना है और आप एलेवेंथ में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो आपको टेंथ का मार्कशीट, और अगर आप ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में लेना चाह रहे हैं तो आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट चाहिए। इन सभी को आपको फॉर्म को फिल करते समय अटैच करना होगा और फ़ोटो भी वहाँ पे चिपकाना होगा। उसके बाद सबसे ज़रूरी बात कि आपको अपने पेरेंट्स को लेके जाना है, क्योंकि उस फॉर्म में पेरेंट्स का साइन कंपलसरी है। आप अपने फादर को लेके जाएँ, यह बहुत ही अच्छा होगा। उसके बाद आपका hostel का एडमिशन फॉर्म को जमा करने के बाद फादर कर देंगे। फिर आपको room और ब्लॉक अलॉट होगा। जैसे ही room और ब्लॉक अलॉट होने के बाद आप वहाँ अपना सामान रख सकते हैं। आपका hostel में एडमिशन हो जाने के बाद फिर mess फीस लगेगा। जैसे कि mess के बारे में मैं कुछ बता देता हूँ। mess तीनों ब्लॉक में चलती है, ए, बी एवं सी तीनों में। ए और सी ब्लॉक में दो टाइम खाना मिलता है, जबकि बी ब्लॉक में तीन टाइम खाना मिलता है। तो ये तो सीट पे डिपेंड है कि आपको कौन सा ब्लॉक मिलेगा। ऐसे तो सारा काम आपको ए ब्लॉक के फादर से ही होगा, वहीं से बी और सी दोनों का नया एडमिशन का process चलता है। तो आपको सीधे ए ब्लॉक का ही फादर से मिलना है। ए ब्लॉक आपको जिम के अपोजिट में मिल जाएगा। आप लोग वहाँ hostel ए ब्लॉक करके देखेंगे बोर्ड, वहाँ पे आपको hostel का ए ब्लॉक का बिल्डिंग दिखाई देगा। उसी में hostel सुपरिटेंडेंट फर्स्ट फ्लोर में बैठते हैं, वहाँ जाके आप उनसे बात कर सकते हैं। Hostel का अब बात करें mess फीस का, तो लगभग एक साल का mess फीस का छब्बीस हज़ार के आसपास आता है। ये कुछ कम और ज़्यादा भी हो सकते हैं, ये ब्लॉक पर डिपेंड है। ये ब्लॉक में कुछ कम है, बी ज़्यादा है और सी में थोड़ा कम है। तो अप्रोक्स आप मान के चलिए छब्बीस हज़ार रुपया आपको mess फीस लग जाएगा एक साल के लिए। और room की बात करें तो room तीन तरह के यहाँ पे हैं। पहला है वन bed का room, दूसरा है टू bed का room और तीसरा है फोर bed का room. तो room का रेंट तीनों अलग अलग है। अगर आप वन bed का room लेना चाह रहे हैं तो आपको दस हज़ार के आसपास पड़ेगा। अगर टू bed का लेना चाह रहे हैं तो वो आठ हज़ार पड़ता है। और फोर bed का आप room लेना चाह रहे हैं तो आपको करीब छः हज़ार पड़ता है। अभी कोरोना काल में room का रेंट घटा हुआ है, इससे पहले और ज़्यादा रेंट थे। तो कुल मिलाकर mess और room फीस देखें तो लगभग पैंतीस से छत्तीस हज़ार रुपये आपको पड़ेंगे पूरे एक साल के लिए। बात करें अब कि hostel में एडमिशन रिजर्वेशन वालों का ही होता है या फिर अन्य लोगों का भी होता है। जैसे मैं बात करूँ तो सबसे पहले hostel में एडमिशन करने के लिए आपको संत Xavier College ranchi का एक स्टूडेंट होना होगा। आपका कॉलेज में एडमिशन होने के बाद ही hostel के लिए अप्लाई हो सकता है। तो यहाँ पे hostel में एडमिशन लेने के लिए sc और st वालों का तो हो ही जाता है, साथ में general और obc वालों का भी होता है। डिपेंड करता है पूरी कि सीट खाली है कि नहीं। जैसे आपकी सीट खाली होगी तो यहाँ पे obc और general वालों को भी लिया जाता है। उसके बाद मैं बात करूँ कि यहाँ पे कौन से कौन से डिपार्टमेंट वाले एडमिशन करा सकते हैं। जैसे कोई भी स्टूडेंट इंटरमीडिएट में हो, UG में या PG में हो, तो वो तीनों डिपार्टमेंट वाले यहाँ पे।